जय श्री कृष्णा, राधे राधे। हमारे हिंदू धर्म में माता लक्ष्मी को समृद्धि की देवी के रूप में जाना जाता है और लक्ष्मी माता भगवान विष्णु की पत्नी है। भक्तों का दुख हरने वाली, धन धान्य से भर देने वाली माँ लक्ष्मी की कृपा अगर हो जाए तो जीवन में ढेर सारी खुशियाँ तो आती ही है। खासकर अगर भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि, जिसे हम राधा अष्टमी के नाम से भी जानते हैं, महालक्ष्मी का व्रत अगर करते हैं तो यकीन मानिए इस बार ये 6 सितंबर को है और इसी दिन से महालक्ष्मी का व्रत भी आरंभ होगा। दोस्तों, वैसे तो विधान है, अगर आप महालक्ष्मी का व्रत रखते हैं तो पंचामृत से स्नान कराना चाहिए और फिर ब्राह्मणों को भी इस दिन या फिर किसी गरीब को खाने पीने की वस्तु देने का विधान है। इस दिन आप खासकर फल, दूध, मिठाई के अलावा कुछ भी मत खाएं, यानी अन्न और नमक का आपको सेवन नहीं करना है। हम चूँकि बात कर रहे हैं चावल के उपाय की, उसके पहले आप ये जान लें, महालक्ष्मी व्रत से जुड़ी एक कथा जो हमारे पुराणों में मिलती है। इस कथा को सुनने से ऐसा कहा जाता है, माना जाता है, जीवन में धन की परेशानी धीरे-धीरे खत्म होने लगती है। इसलिए हमने ये कथा रखने की सोची। एक गांव में एक गरीब ब्राह्मण निवास करता था जो भगवान विष्णु का भक्त था। एक बार उसकी भक्ति से प्रसन्न होकर भगवान विष्णु ने उसे दर्शन दिए और उससे वरदान मांगने को कहा। अब भगवान की बात को सुनने के बाद ब्राह्मण ने लक्ष्मी जी का निवास घर में होने की कामना रखी। ब्राह्मण की इच्छा को सुनने के बाद भगवान विष्णु ने कहा कि तुम्हारे गांव के मंदिर के पास एक महिला उपले थापती है, वही देवी लक्ष्मी है। उस स्त्री यानी देवी लक्ष्मी को अपने घर आने का आमंत्रण दो। भगवान विष्णु के बताए अनुसार उस ब्राह्मण ने वैसा ही किया। वह उपले थापने वाली स्त्री यानी देवी लक्ष्मी के पास गया और उन्हें घर आने का निमंत्रण दिया। उसकी बातों को सुनकर देवी लक्ष्मी समझ गई यह काम भगवान विष्णु का है। इसके बाद उन्होंने ब्राह्मण से कहा कि तुम 16 दिनों तक महालक्ष्मी का व्रत रखो और 16वें दिन रात के समय चंद्रमा को अर्घ दो, ऐसा करने से तुम्हारी मनोकामना पूरी होगी। ब्राह्मण ने देवी की बातों को सुनकर विधि विधान से महालक्ष्मी का व्रत रखा और 16वें दिन लक्ष्मी जी ने अपना वचन निभाया। तब से महालक्ष्मी का व्रत भारत के, यहाँ हमारे देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी लोग रखने लगे हैं। अब हम बात करेंगे चावल के उपाय की। दोस्तों, शुक्रवार का दिन है, राधा अष्टमी है। सबसे बड़ी चीज़ तो ये है महालक्ष्मी का दिन और महालक्ष्मी का जन्मदिन। तो दोस्तों, इस दिन करेंगे क्या, एक लाल कपड़ा लेंगे रात में, आप शाम में यानी कि रात 9 बजे से लेकर 10:30 के बीच कीजिएगा। धन प्राप्ति के लिए ये उपाय बहुत शुभ है और आपको ये उपाय करना है भगवान श्री गणेश माँ लक्ष्मी दोनों के सामने। आप शाम में कपड़े वपड़े बदल लें, पैर हाथ धो के, या नहाएंगे तो नहा लें। अब भगवान गणेश को पीले फूल अर्पित करें और भगवान माँ लक्ष्मी को आप लाल पुष्प या गुलाबी पुष्प अर्पित करें, कोई भी पुष्प हो चलेगा। अब इन्हें आप एक लाल कपड़े में छोटा सा कपड़ा लीजिएगा, रुमाल से भी छोटा। पीले चावल यानी कि 21 आपको बिना टूटे हुए चावल लेने हैं। इसे हल्दी से थोड़ा सा हल्दी पानी में गीला कर ले और चावल को अच्छे से कलर कर ले। अब चावल को पीला कपड़े में रखें। आपने जो लाल कपड़े रखे हैं ना, उसमें पीली चावल को रखें। अब इसमें आप पाँच गांठ वाली हल्दी रखें। अब कपड़े को बांध लें, माँ लक्ष्मी के पास वहाँ पे रख दें और फिर इसके बाद नियम पूर्वक पूजा करते रहें। ये जो गांठ वाली हल्दी है, इसे आप वहीं पे माँ लक्ष्मी के पास रहने दें या गणेश जी के पास, और फिर ये जो चावल है इसे बांधकर अपने पर्स में रख लें। यकीन मानिए माँ लक्ष्मी की कृपा होगी और जीवन की तमाम जो धन की रुकावटें हैं वो दूर हो जाएंगी। लेकिन आप अपने पर्स में या ध्यान रखिएगा, अच्छे अच्छी चीज़ें रखिएगा, ये नहीं कि जो मन सो रखे हुए हैं वैसा मत कीजिएगा। इसके अलावे आप चाहते हैं कि धन में वृद्धि होती रहे तो शुक्रवार की रात में 9 बजे से लेकर साढ़े दस बजे के बीच, याद रखिएगा, वैसे ये उपाय आप किसी भी शुक्रवार कर सकते हैं, लेकिन आज का दिन खास है इसलिए आज के दिन जरूर कीजिएगा। पाँच पीली कौड़ी और थोड़ी सी केसर, एक चुटकी, ज़्यादा नहीं, दो चार पंखुड़ी भी हो तो चलेगा। चांदी का कोई भी चीज़ है, ऐसे सिक्का हो तो और भी अच्छा। सबको एक साथ बांध कर जहाँ पर पैसे रहते हैं वहाँ पर रख दीजिए। यकीन मानिए जीवन की तमाम परेशानियाँ दूर होगी, धन आता रहेगा। वैसे तो आज के दिन अगर आपका जो चावल जहाँ से आप खाना बनाती हैं उसमें एक सिक्का रख देते हैं महालक्ष्मी के चरणों में स्पर्श कर, तो आपके घर में माँ अन्नपूर्णा का वास होता है। कभी भी आपका चावल का डब्बा खाली नहीं होगा। आप देख लीजिएगा, चावल ख़त्म ना होते आप फिर से उसमें चावल भर दीजिएगा, यानी अन्न कभी भी आपके घर का अन्न का भंडार नहीं कमेगा। दूसरी बात, आज के दिन एक मुट्ठी चावल, बिना टूटा हुआ चावल किसी बहते हुए नदी में प्रवाहित करने से माँ लक्ष्मी का आपके घर में निवास परमानेंट रहता है, यानी माँ लक्ष्मी आपके घर में निवास करती हैं। एक मुट्ठी चावल आपको देना है नदी में। आप माँ लक्ष्मी का ध्यान करते हुए और उनसे कहिएगा, प्रभु आप मेरे घर रहिए, बरकत दीजिए। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।